मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगे। मित्रों वर्ष 2021 में शीतला अष्टमी कब है, जानिए। पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और sheetala ashtami कब शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है, और साथ ही साथ sheetala ashtami का क्या महत्व है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन sheetala ashtami की संपूर्ण जानकारी जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों हिंदू पंचांग के अनुसार चैत महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को महाशक्ति के रूप में शीतला माता की पूजा की जाती है। sheetala ashtami दो दिन मनाई जाती है। कहीं पर लोग सप्तमी के दिन तो कहीं अष्टमी के दिन मनाते हैं। इसे बूढ़ा भोसाड़ा या लसौड़ा के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि शीतला माता की पूजा करने से चेचक, खसरा, बड़ी माता, छोटी माता जैसी बीमारियां नहीं होती हैं और अच्छे वर की प्राप्ति के लिए निर्धनों और ज़रूरतमंद लोगों को भोजन दान करने का विधान है। और शीतला माता की पूजा अच्छे स्वास्थ्य के लिए और किसी भी नकारात्मक ऊर्जा से छुटकारा पाने के लिए उपवास रखा जाता है। sheetala ashtami के दिन शीतलाष्टक का पाठ भी करते हैं ताकि देवताओं के दिव्य आशीर्वाद प्राप्त हो सके। मित्रों वर्ष 2021 में sheetala ashtami 4 अप्रैल दिन रविवार को मनाया जाएगा। sheetala ashtami के दिन माता की पूजा करने का शुभ मुहूर्त है 4 अप्रैल 2021 को सुबह आठ बजकर छः मिनट से लेकर शाम के छः बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। और शीतला अष्टमी तिथि प्रारंभ हो रही है 4 अप्रैल 2021 को सुबह चार बजकर बारह मिनट से लेकर sheetala ashtami तिथि समाप्त हो रही है 5 अप्रैल 2021 को सुबह पाँच बजकर उनसठ मिनट पर।